हेलो वेलकम मैं हूँ अरुन कुमार यादव और इस वीडियो में हम देखने वालें क्लास 8 की प्रशनावली 8.2 के क्वेस्चन 3,4,5 और 6 का सॉल्यूजन अब देखो जो एक क्वेस्चन है ठीक है यह सब के सब क्रेमूले विक्रेमूले लाब और हानी से रिलेटिड है तो सबसे पहले हम समझेंगे कि क्रेमूले क्या होता है विक्रेमूले क्या होता है ठीक है कब लाब होता है कब हानी होती है हानी परतिसात लाब परतिसात कैसे न मतलब कि जिस कीमत पर आप किसी वस्तु को खरीदते हो वो उस वस्तु का क्रेमूले हो जाता है जैसे कि मानली जी आपने एक किताब खरीदी ठीक है और किताब थी 30 रुपए की तो 30 रुपए क्या हो गया उसका क्रेमूले हो गया और विक्रेमूले क्या होता है वह मूले जिस पर कोई बस्तू बेची जाए ठीक है तो मतलब कि जिस कीमत पर आप किसी बस्तू को बेच देते हो तो वो उसका विक्रे मूल यानि की सेलिंग प्राइज बजाता है जैसे कि जो किताब आपने तीस में खरीदी थी मारलो की दो दिन बाद आपने वो किताब 40 रुपए में बे बेच दोगे तो आपको लाब होगा अगर इसका उल्टा हो गया तो आपको हानी हो जाएगी कहने का मतलब माल लीजिए अभी आपने कितने में खरीदी किताब 30 रुपए में ठीक है आपने किताब 30 रुपए की खरीदी और 40 रुपए में बेच दी ठीक है तो मतलब क्रे कोले, 40 अपने 40 में बेचा और खरीद है कितने मितबрий में 30 में, तो 40 में से 30 गया तो कितना हो जाया गाद 10 हो जाया तो, इसका मतलब क्या हो गया, कि आपको 10 रुपे का लाब हो ए, ठापको यह साँज में आ गया, कि लाब हमें कब होता है, जब हम कम में खरीद रहे हैं और जादा में बेच रहे हैं कहने का मतलब है विक्रेमूले बड़ा है क्रेमूले से ठीक है जिसकी तरब चोच होती है वो छोटा जिसकी तरब मुझ खुला होता है वो बड़ा इसी तरह से, अगर माल लोग क्रेम उले बड़ा हो गया और विक्रेम उले छोटा हो गया यैनि कि आपने ज्यादा में खरीदा और कम में बेच दिया तब आपको हानी हो जाएगे, यानि नुकसान हो जाएगा और कितनी हानी हुई आप कैसे निकालोगे जो क्रेम उल्ल है उसमें से विक्रेम उल्ल गटा होगी ठीक है तो दोनों ही केसिस में जो बड़ा है उसमें से छोटे वाले को घटाना है जैसे कि मान लीजिए आपने जो किताब थी ठीक है वो खरीदी थी 30 रुपे में लेकिन इस बार वो बिकी 20 रुपे गी टो इस बड़ा आपको 10 रुपे की हानी हो गई, नुक्सान हो गया ठीक है ना, क्यूंकि आपने ख़रीदी थी 30 रुपे में थी लेकिन बेची आपने 20 रुपे ऒा ठीक है, तो हानी कैसे निकालोगी इस बार आपको क्रेम उल्ले में से विक्रेम उल्ले घटन पड़ेगा तो क्रेम उल्ले इस बार कितना है 30 और विक्रेम उल्ले कितना है 20 तो 30 में से 20 गया कितना बचाता है यानि 10 रुपे का आपको नुकसान हो गया हानी हो ठीक तो आपको ये सांज में आ गया कि कब हमें हानी, कब हमें लाब होगा और हानी और लाब कैसे निकालेंगे ठीक, अब इसके बाद देखो यहाँ पर ये जो दो फोमले हैं ठीक है, इनको आपको याद रखना है ठीक है अलग अलग formula आपको याद नहीं रखने ठीक है अगर आप इन दोनो formula को याद रखते हो इनको भी ना याद रखो तब भी आपका काम सलजाएगा ठीक है क्योंकि इन तीनों चीजों में से कोई सी ठीक है दो चीज़ा आपको दी होंगी ठीक है अगर जादा में बेचा है कम में खरता तो लाव नहीं तो आनी ठीक तो यहाँ पर देखो विक्रे मुल्ल क्या होता है क्रे मुल्ल में लाव जोड़ दो जैसे कि आपने कोई चीज मानलो 5 रुपे की खरीदी और जब आपने उस वस्तु को बेचा खरीदने के बाद जब आपने उसको बेचा तो आपको फायदा हुआ था दो रुपे गा तो आपने कितने में बेचा होगा कि आपको दो का फायदा होगा जाहिर सी बात है otros 7 रुपय में तीक है अगर आपने कोई चीज तो क्रेम गुले में लाग जोड़ना पड़ेगा और अगर हानी हुई है तो हानी को गटाना पड़ेगा जैसे कि माल लिजे आपने कोई चीज 12 रुपे की खरीदी थी ठीक है? 12 रुपे की खरीदी थी और आपको माल लिजे 2 रुपे की हानी होगी ठीक है, तो आपने बेची कितने ही में होगी, 10 में, भाई 12 में खरीद होगे, 2 रुपे के नुकसान पे बेच होगे, तो जाइसी बात है, 10 रुपे में बेची होगी, तो 12 में से 2 घटाओ, कितना बचेगा 10 तो मतलब कि विक्रे मूले, अगर हानी दी गई है, तो क्रे मूले में से हानी को घटा क्या आता है, ठीक, तो यहां से आपको ये बाते पता होनी चाहिए, ठीक है, बहुत बेसिक सी बाते हैं, ठीक है, याद रखना ही बहुत असान है, हमेसा याद रखना है, जोडना है घटा और हैनी होई है तो क्रमुलवे में घटा डो विक्रमुल्य आजाए खीक तो रिंद और विक्रमुल्य अगर आपको स्मोन में और इन दोनों को आध्रना मैं बहुत काम आएंगे मारे अब बात करते सब्हों जिस भी TVs का प्रति सब निकालना हैं वो उपर आएगा और नीचे हमेंसा क्रेमूले आता है याद रखना नीचे हमेंसा क्या आता है क्रेमूले परतिसत जो है हमेंसा क्रेमूले पर निकाला जाता है यह बहुत important line है जो मैंने भी बोली कि जो परतिसत हम निकालेंगे हमेंसा क्रेम मूले पे निकालेंगे मतलब नीचे के आएगा हमेशा क्रेम मूले रहेगा अगर आप लाव का परतिसत निकाल रहे हो तो उपर लाव लिखो नीचे क्रेम मूले लिखो गुणा करदो सोसे अगर आप हानी का परतिसत निकाल रहे हो तो उपर हानी लिखो, नीचे अभी भी क्रेमूले ही रहेगा, गुणा करदो सोच, ठीक है, तो हमेशा याद रखना, लाव या हानी परतिसत हमेशा किस पे निकाला जाता है, क्रेमूले पे निकाला जाता है, ठीक है, ये लाइन आप याद रखना है, जब मैं question कराऊंगा, तो इसका बहुत ज़्यादा use होगा, तो अब बात करते हैं, जो प्रशन 3 है, ठीक है, प्रशन 2 तक हम कर चुके हैं, देखो, जो प्रशन 3 है, पहले इसको समझो, इसमें क्या बोला गया है, फिर इसके solution की बात करेंगे, देखो, क्या बोला गया प्रशन 3 में, एक दुकान विक्रे मुले ज्याद कीजिये, ठीक है, तो यहाँ पर देखो, सबसे पहली बात, 24-100 रुपे जो है, वो क्या हो जाएगा, क्रे मुले हो जाएगा, क्योंकि इतने पर उसने खरीदा है, लेकिन ये कितनी वस्तू हुआ क्रे मुले हुआ, अस्ती वस्तू हुआ, क्योंकि उ तो पहले एक का निकालते हैं तो मैंने यहां पर लिखा मैंने यहां पर लिखा एक वस्तू का क्रैमुल पहले एक का निकाल लो ठीक है एक वस्तू का क्रैमुल ठीक है देखो 80 वस्तू को कितना है 2400 तो 2400 को अगर 80 से भाग कर दो ठीक है 2400 के 80 टुकड़े कर दो ठीक है तो जो एक टुकड़ा आएगा वो एक वस्तू का होगा क्योंकि 2400 जो था वो 80 चीज़ों का था तो हम एक का निकाल रहे हैं तो 80 से भाग करना पड़ेगा ठीक है नहीं यहां से आप याद रखना तो यहां से एक 0 से एक 0 कट गया 8 से काटोगे 8 3 24 एक 0 बचा है तो एक 0 लगा दो कहने का मतलब क्या हुआ कि एक वस्तू का क्रेम उल्ले आगया 30 रूपे जो 2400 था वो 80 वस्तू का था हमसे एक का पूछा गया था हम क्रेम उल्ले भी एक कही निकालेंगी पहले ठीक है अब इसके बाद देखो लाब तो पर परतिसत ठीक है 16 परतिसत मैंने थोड़ देर पहले आपको क्या बताया था कि हानी का परतिसत या लाब का परतिसत हमेशा क्रेम उल्ले पे निकाला जाता है ठीक है तो मतलब जो लाब होगा 16 परतिसत ये किसका 16 परतिसत है ये 16 परतिसत है वस्तू के क्रेम उल्ले का ठीक है एक पर बोलेंगे तो एक वस्तू के क्रेमुले का 16 प्रतिसत सभी वस्तू का बोलते यानि असी के असी का तो असी के असी यानि कि जो 24 सो था उसका 16 प्रतिसत निकालते लेकिन हम एक वस्तू पर लाब निकाल रहे हैं तो एक वस्तू क्रेमुले कितना है 30 रुपे, अगर हम सभी वस्तू पे लाब, टोटल लाब निकालते, तो हम टोटल 80 वस्तू का क्रेम गूल ले लेते लेकिन यहाँ पर एक की बात कर रहा हूं है ठीक है, तो यह एक वाला आएगा ठीक, चलो फिर आगे चलते यहाँ पर हो गया 30, कागिजवा गुणा लगाओ पर 30 सत का निसान हटाना है तो 16 बटे 16 ठीक है, तो यहाँ से 10 से 10 गया ठीक है, कितना हो गया 16 गुणा 3, कितना होता है 48, और बटे में कितना है 10, 48 को 10 से भाग दोगे, तो कितना आ जाएगा यह जाएगा 4.8 ठीक है, नीचे एक 0 है तो इधर से एक के बाद पॉइंट लगा देते हैं ठीक है, सिंपल सा तरीका है तो एक डिजिट छोड़ो 8 और पॉइंट लगा दो ठीक है, नहीं तो अगर आपको एस उन में नहीं आ रहा तो आप भाग करके देख लिए तो मतलब वस्तू पर लाब एक वस्तू पर लाब कितना आ गया 4.8 रूप है और हमें क्या निकालना था एक वस्तू का विक्रे मूल हम लिखेंगे एक वस्तू एक वस्तू का विक्रे मूल ठीक है, भई देखो क्या होता ह था क्रेमूल और लाब हुआ है तो जब किं पर एक बहुंगे तो याद रखना वही हु मैंने बता हुँआ ता की विक्रेमूल बराबर क्रेमूले में लाभ जोड की आता है तो वही किया है, विक्रेमुले जो है, वो क्रेमुले में लाव जोड़ किया है, तो एक वस्तु का विक्रेमुले कितना था, 30 रूपए, सोरी, क्रेमुले कितना था, 30 रूपए, ठीक है न, क्रेमुले, और लाव कितना हुआ है, 4.8 रूपए का, तो 30 में 4.8 जोड़ा, 30 और 4 34.8 रूपए ठीक है ना बहुत बार हम क्या करते हैं इनको पैसों को दो डिजिटर लिखते हैं तो 34 रूपए ऐसी पैसे क्या बोल रहा है चोथे क्वेशन ने बोला है हमसे एक वस्तु का मूले ठीक है 15,500 था 450 रूपए इसकी मरम्मत पर खर्च किये गए थे यदि उसे 15 परतिसत लाब पर बेचा जाता है तो उसका विक्रेमूले ग्यात कीजिए ठीक है तो यहाँ पर देखो जो क्रेमूले टोटल वाला आएगा वो दो छोटे-छोटे क्रेमूले से मिलके बने है ठीक है यूदि मैं 15 कुल क्रेमूले बराबर 15,500 और फिर अलग से खर्चा आ गया 450 रूपए का तो दोनों मिलाके तो खर्चा हुआ आपका ठीक है तो इन दोनों को जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा इन दोनों को जोड़ेंगे तो हो जाएगा 15,950 रूपए ठीक है इसको ऐसा समझो जैसे कि माल लो आपने एक cycle खरीदी ठीक है, 1000 रुपे की लेकिन cycle खराब थी, तो आपके 300 और लग्यों से ठीक कराने में तो यहर आपका तो total खर्चा 1300 हो गया, आप समझ सकते हो एक तरह से आपको cycle 1300 रुपे की पड़ी ठीक है न, यह उसको क्रेमूल 1300 हो गया नहीं चीज़ यहां पर भी है, कि मतलब 15,500 के अलावा 450 रुपे इसकी मरम मत में लग गये, तो total आप समझ सकते हो कि इन दोनों को मिला के खर्चा आया, इसको खरीदने का, तो जो कुल क्रेमूले होगा, total क्रेमूले होगा, वो इन दोनों को जोड के आएगा, ठीक अब आगे बात करते हैं अब यहां पर बोला गया है, 15 परतिसत लाभ पे बेचा, फाइदा कितना होगा 15 परतिसत, भाई जब आपने बेचा, तो परतिसत किसका जोडोगे जो आपका total खर्चा आया था, उसका 15 परतिसत, यानी कुल क्रेमूले का 15 परतिसत, यहां पर हम बोल सकते हैं कि जो लाभ हुआ है वो बराबर है, जो कुल खर्चा आया, यानी कि 15,950 इसका 15 परतिसत का 15 परतिसत ठीक है 15 परतिसत लिखो या 15 बटे में 16 लिख दो, ठीक है, यही बात है जैसे यहाँ पर था ठीक है 16 परतीसा था तो 16 बटे में सो आया ही था तो मैंने सीधा वह जिक दिया ठीक अब यहाँ से 1-0 से 1-0 गया 5 से काटोगे 5-3-15 5 से काटोगे 5-2-10 3 से गुणा कर दो ठीक है तो 3 से पहले जो बचा लिख लेता हूँ 1-5 9-5 गुणा में क्या बचा है 3 बटे में कितना है 2 तो 3 को 5 से गुणा करोगे 3-5-15 का 5 हासिल गया 1 3 को 9 से करोगे 3-27 और 1-28 का 8 हासिल गया 2 फिर 3 को 5 से करोगे 3-5-15 और 28 में 2 हासिल गया था 15 और 2-17 का 7 हासिल गया 1 3 एकम 3 और 1-4 ठीक है और नीचे कितना बचा हुआ है नीचे बचा हुआ है दो ठीक है दो से इसको भाग दे दो यार ठीक है दो का पढ़ा चार में गया दो दूनी चार फिर दो का पढ़ा साथ में दो तिया च्छ साथ में से छे कट गया एक बचा अगर आपको ऐसे समझ में नहीं आया तो आप ऐसे कर ले ना चार साथ आठ पाँच है दो से भाग दे देना दो से भाग दोगे तो आपको इतना ही मिलेगा ठीक है ना अब याद हो यहाँ पर हमें लाब पता लग गया दो हजार तीन सो बानबे दसमलो पांच रूपए ठीक अब हमें क्या निकाला था हमें विक्रेमूल निकालना था तो हम निकालेंगे यहाँ पर विक्रेमूल ठीक है विक्रेमूल क्या होता है अभी मैंने आपको बता है था लाब हुआ है तो जोड़ दो, हानी हुई तो घटा दो तो यहाँ पर लाब हुआ है ठीक है न? अब बताओ क्रेमुले कितना था इसका? टोटल, ठीक है न? क्रेमुले जो टोटल खर्चा है था 15,950 रुपए और लाब कितने का हो गया? 2392 दसमलो 5 रुपएगा इनको जोड़ लो, ठीक है रफ में? तो एक, पांच, नौ, पांच, जीरो अगले में क्या है? दो, तीन, नौ, दो, दसमलो 5 अब यहाँ पर दसमलो नहीं है तो यहाँ पर दसमलो के बाद 0 लगा दो ठीक है? दसमलो के बाद 0 लगा दो तो यहाँ से बजाएगा पांच, दो, नौ, पांच, चौदा का चार हांसिल गया एक, नौ, एक, दसमलो, तीन, तेरा हांसिल गया एक, पांच, और एक, छै, और दो, आठ, और एक ठीक है? तो आठारा हजार तीन सो बैयालीस अठारा हजार, तीन सो बैयालीस दसमलो, पांच, रूप है ठीक है? इतना बड़ा विक्रैमूल, ठीक है? नितने में बेचा गया होगा ठीक है? तो आपको यह चौथा प्रस्न भी समझ में आ गया होगा पांच, बएक की बाद करते हैं आप देखो जो पांच वा क्वेस्चन है, इस में में से बोला गया है एक VCR और TV में से प्रतेक को 8,000 रूपे में खरीदा गया दुकानदार को VCR पर 4 परतिसत हानी और TV पर 8 परतिसत लाब हुआ इस पूरे लेन देन में लाब अतवा हानी परतिसत गयात कीजिए ठीक है, मतलब क्या है दुकानदार दो चीज़े खरीदता है दोनों में से प्रतेक की कीमत 8,000 है मतलब की 8,000 है VCR की कीमत और 8,000 है TV की कीमत मतलब टोटल मिला के उसने 16,000 में खरीदा होगा इसका 8,000 उसका दुकानदार को VCR पर 4 परतिसत की हानी हो गई लेकिन TV पर उसे जब TV उसने बेचा तो उसे 8 परतिसत का लाब हो गया हमें बताना है कुल मिला के उसे क्या हुआ और उसका परतिसत भी निकालना है तो यहाँ पर देखो, ठीक है आठ हजार रूपए इसी तरह से TV का क्रेमुल परतेक की कीमत आठ हजार है तो TV का भी क्रेमुल कितना हो जाएगा आठ हजार रूपए ठीक, तो यहाँ से मैं बोल सकता हूँ कुल क्रेमुल कितना हुआ कुल का मतलब दोनों को मिला के ठीक है कुल क्रे मूल तो कुल क्रे मूल हो गया 8000 जमा 8000 यानि 16000 ठीक है ना 8000 जमा में 8000 यानि की 16000 रुपए उसने टोटल खर्चा किया दोनों चीज़ों को खरीदने में ठीक तो यहां से कितना आपको संद आ गया होगा अब आगे बात करते हैं देखो अब यहां पर पहले बात करते हैं VCR पर हानी कितने होई VCR पर हानी होई 4 पर तिसद तो यहां पर हम लिखेंगे VCR पर हानी VCR पर हानी ठीक हानी याथवा लाब किस पर निकाला जाता है इनका परतिशत क्रेम उल्ले पे तो यहाँ पे हानी निकाल रहे हैं VCR की तो VCR का क्रेम उल्ले जितना होगा उसका 4 परतिशत हानी होगी है और VCR का क्रेम उल्ले 8000 रुपए है दोरू का ही गहर 8000 है तो इसकी हानी हो जाएगी 8000 का 4 परतिशत ठीक है अब 4 परतिसत लिख हो या 4 बटे में 100 लिख दो एक ही बात है तो यहां से 2 0 से 2 0 कट गया 4 को इस 8 से गुणा करो 4 8 32 होता है और यहां पर 1 0 बचा था तो 1 0 लगा हो गई यानि कि 320 रुपे की तो हानी हो गई किस पर VCR पे तो VCR का विक्रे मूले कितना हो जाएगा VCR का विक्रे मूले देखो हम विक्रे मूले कैसे निकालते हैं अभी मैंने आपको बताया था विक्रे मूले के लिए हम क्रे मूले में अगर लाब हुआ है तो लाब जोड़ देते हैं हम खौटा देते हैं यहां पर हनी हुई है ठीक है तो कільки-क्रेम ले कितना है इसमें हम हनी हुई है तो गटा देंगे लाब होता तो जोड़ते है यहां पर क्या हो रही है हानी कितने रुपए की 320 कि तो 320 को क्या करेंगे माइनस कर देंगे ठीक है तो 8000 में से 320 गटा दू जीरो में से 0 गया 0 10 में से 2 गया 8 एक खांसिल लिया होगा यहां पचा 9 में से 3 गया 6 और एक खांसिल देने पर 7 यानि कि 7600 680 रुपए में बेचा होगा भई खरीदा 8000 का था कम में बेच रहा है इसका मतलब नुक्सान हुआ होगा ना मतलब हमने सही किया है अब आगया आजाओ यह तो कहानी थी VCR की ठीक इसी तरह से के विजी की बात करते है इनी टी वी पर लाब ती वी पर लाब तीवी पर क्या हुए उसे लाब हुआ है कितने परतिसत का लाभ हुआए एचरी पर nutzen कहला किई क्रेम और चौनिक लाभ यहानी परतिसत Bubble क्रेम लने सकते हैं ठीक है 8000 का 830 आप ऐसी बता सकते हो देखो या 8000 का 430 320 है तो 430 का डबल ही तो है 830 तो 320 का डबल कितना हो जाएगा 640 आप ऐसे भी सो सकते हो नहीं तो आपको solve करना है तो solve कर लो यार ठीक है 2 0 से 2 0 गया 8, 864 होता है और 10 तो 10 यानि 640 रूपए ठीक है न बाकिया आप ऐसे भी सो सकते थे तो TV पर लाब कितना हो गया 640 रूपए अब बताओ कि उसका विक्रेमूल कितना होगा तो TV का विक्रेमूल ठीक है क्रेम मूले में लाब जोड़ोंगे न और लाब कितने का हुआ है लाब हुआ है 640 रुपई फिर चाहत रखो ये टीवी का क्रेम मूले है ये लाब है आप चाहो तो लिख ले न मेरे पास जगा कम इसलिए मैं लिख नहीं रहा नहीं तो ऐसा लिखना चाहिए वैसे क्रेम मू से देखो अब अगर मैं बताओं कि कुल दोनों को मिला के कुल विक्रेम मूले कितना आया कुल विक्रेम मूल कुल का मतलब दोनों को मिला के तो यहां पर आजाओ विक्रेम मूल कितना है 7,640 और टीवी का विक्रेम मूल कितना है 8,640 तो ठीक है 7,680 और 8,640 तो दोनों को जोड दो यहां ठीक है टोटल विक्रेम मूल आ जाएगा इतने में उसने विक्रेम मूल बेचा और इतने में उसने दूसरी चीज क्या है टीवी बेची तो दोनों को जरा एक बर जोड़ो कितना हो जाएगा जीरो में जीरो जोड़ा जीरो चार और आठ बारा का दो हासी लेक छे और छे बारा एक तेरे का तीन हासी लेक आठ साथ पंदरा और एक सोला 16,320 रूपए में उसने टोटल दोनों चीजों को बेच दिया हमसे बोला गया था पूरे लेंदेन में लाव यहान ही याद किजिए तो पूरे लेंदेन की बात करते हैं पूरा मतलब दोनों का टोटल तो जब हम क्रेम मुले देखेंगे तो टोटल वाला देखेंगे विक्रे उसे क्या हुआ फायदा दोनों को मिला के उसके खर्च हुए 16,000 रूपए दोनों को मिला के उसने वेचा 16,320 रूपए का तो उसे फायदा हुआ है ठीक है यह आप उतार ले ना अब क्यूंकि मेरे पास यहाँ पर जगा नहीं है तो मेरे कोई मिटाना पड़ेगा ठीक है बीच की चीजें ताकि मेरे पे जगा बन जा है ठोड़ी और मैं आगे वाली चीजों को कर सकूँ ठीक तो यहाँ पर याद रखना कि भई कुल विक्रे मूल कितना आया है ठीक है इसको में उपर रख दे रहा हूं कुल विक्रे मूल जो आया है वह 16,320 रूपए का ठीक है लाब कितने का हुआ भाई देखो 16,320 बड़ा है ना बड़े वालन चोटा लगटा तो 16,000 तो कितने का गया 320 रूपए का तो 320 रूपए का लाब हुआ है हमें क्या निकलना है लाब परतिसत मैंने आपको बताया था कि अगर लाब यहानी का परतिसत निकलना हो तो नीचे यहान पर तोटल पर निकाल रहे हैं मतलब कुल क्रीम रूपए और जिसका निकालते है वो उपर आता है लाब दोगे और परतिसत करने सान का जाएगा तो दो लाब कितना हुआ 2020 रूपए को acuerdo मुल्य कितना है 16,000 गुणा कर दो कितना से 100 से यह जगा इतने परतिसत अब देखो यार 2,0 से 2,0 लादो 1,0 से यहाँ पर 16,1,16,2,32 तो कहने का मतलब कितना है यहाँ पर दो परतिसत तो 2,0 का क्या हुआ उसे है लाद तो लाद परतिसत कितना हागया दो परतिसत ठीक तो यह था पांचवाँ अब बात करते हैं छटेगी देख यहाँ पर छटा क्वेस्टन क्या है पहले समझो इसको ठीक अ सारे क्वेस्टन असान लगते हैं अगर आपको बेसिक चीज़े के दोरान एक दुकान सभी वस्तों के अंकित मूले पर 10% बट्टा देती है 1450 रुपए अंकित मूले वाला एक जीन्स और दो कमीजे जिनमें से प्रतेक का अंकित मूले 850 रुपए है को खरीदने के लिए किसी ग्रहक को कितना भुकतान करना पड़ेगा ठीक है मतलब की यहाँ पर सबसे पहले में समझना है बट्टे का क्या मतलब होता है ठीक है ना बट्टा क्या होता है बट्टा का मतलब है अंकित मूले पर छूट ठीक है, सवाल को थोड़े देख लिए भूल जो, एक example देता हूं बट्टा समझाने के लिए समझों कि आप एक biscuit का packet खरीदने गए ठीक है, और इसका जो biscuit का packet था, इस पे जो रूपे छपे हुए थे ठीक है, कीतने रूपे का है, वो 50 रूपे है ठीक है, मतलब कि जो हाँ पर price tag लगा हुआ है, जो छपा हुआ है, उस पे वो हो जाएगा अंकीत मूल ठीक है, मतलब उस पे छपा तो था 50 रूपे लेकिन, लेकिन क्या हुआ, जब दुकानदार पर आप खरीदने गए, तो उसने आपको 20 रूपे का बट्टा दे दिया ठीक है, बट्टा कितने का दिया, उसने 20 रूपे का, ठीक है न, बट्टा दे दिया 20 रूपे का अब 20 रुपे का बट्टा का मतलब है यह चूट दे ली यनि कि 50 रुपे था लेकिन उसने आपको 30 रुपे में ही समान दे लिया ठीक है यनि कि विक्रे मूले जो उसने रखा विक्रे मूले ठीक है वो 20 रुपे कम पे रखा तो 50 में 20 की चूट मिल गई तो मतलब 50 में से 20 घटा दो कितना हो जाएगा 30 रुपे ठीक तो कहने का मतलब है बट्टा क्या होता है अंकित मूले पर छूट तो जब भी बट्टे की बात की जाएगी तो बट्टा किसके बराबर होगा बट्टा होता है बराबर अंकित मूले ठीक है मतलब की 50 में से 30-20 रुपे का उसने बट्ठा दिया ठीक है तो चाहे आप ऐसे formula याद रखो ठीक है चाहे आप ऐसे formula याद रखो या फिर ठीक है या फिर आप ऐसे भी याद रख सकते हो कि भई विक्रे मूले को इधर ले ओ बट्टे को इधर ले जाओ तो बट्टा क्या होता है बट्टा होता है चूट जो हमें चूट मिलेगी ठीक है बसे आपको इतना याद रखना है तो अब देखो अब हम इस प्रस्ण को कर सकते हैं अब अपने प्रस्णे पर वापिस आ जाओ बिस्किट वाला एक्जामपल भूल जाओ ठीक है बिस्किट बिस्कुट जो भी आप बोलते हो ठीक है उसका एक्जामपल त्रोफ एक लिए बूल जाओ यहाँ पर क्या है कि भाई सभी बस्तू पर दर्स प्रतिसत का बट्टा जैती है तो पहले बात करते हैं कि कुल अंकित मूले, ठीक है, कुल अंकित मूले कितने का हुआ, तो मैंने यहाँ पर, पहले इसको मिटा देते हैं, ठीक है, मैंने यहाँ पर, इसको थोड़ा उपर कर दिया ताकि जगा बन जाए, मैंने अप लिखा कुल अंकित मूले, कुल का मतलब स जिन्स अंकित मूले था प्लस ठीक है जिन्स के अलावा दो कमीजे भी है ठीक है जिसमें से प्रतेक का मूले 850 रुपे है यानि कि 850 का डबल कर दो क्यूंकि आप 2 कमीजे खरीद रहे हो ठीक है न एक 850 रुपे कि दो कितने जैंगी दो गुड़े 850 तो टोटल ये कितना हो चौदा सो पचास जमा में 850 का डबल सत्तरा सो हो गया 8 दूनी 16 सो और 50 पचास सो तो इन सब को जोड़ दो यार ठीक है एक 0 में 0 जोड़ा एक 0 में 5 जोड़ा साथ में 4 जोड़ा 11 हंसिल एक एक रूब 2 ठीक है एक और एक दो हंसिल 3 तो 3,150 रुपे टोटल अंकित मूले के बराबर हो गया ठीक है 1450 रुपे अंकित किस पे था जीनस पे और 850 की 2 सर्ड थी ठीक है दोरों कमीज थी 300 कमीज भई हो गया तो मतलब दोरों मिला कि ठीक है 2 यह और एक इतने रुपे का कूल अंकित मूल ले आया और बट्टा जो है ठीक है बट्टा देखो याद रखना बट्टे का जो परतिसत निकाला जाता है ये अंकित मूल पे निकाला जाता है ठीक है बट्टे का परतिसत किस पे निकाला जाता है अंकित मूल पे ये बात आपया रखना तो बट्टा है 10 परतिसत और अंकित मूल ले ठीक है? हम यहां पर Kilवथ्टे की बात कर रहे है कुलवथ्टा तो कुलवथ्टा किस पर निकल जाएगा? कुल अंकित मूल पर कुल अंकित मूल कितना है? 3,150 इसका छूट कितने मिलेगी? 10% की सिंपल सी बात है 10% का बट्टा है मतलब जो भी टोटल अंकित मूल ले आया दुकान पे वो 10% कम हो जाएगा ठीक है ना? तो कुल बट्टा 10% 10% क्या मतलब है परतिसत का निजान आटा हो गए तो नीचे ये लग जाएगा एक जीरू से ये गया एक से ये गया, कितना बचा 315 गुणा एक यानि कि 315 यानि कि 315 की छूट मिल गई तो भाई भुकतान या विक्रे मूल ठीक है? जो भुकतान करेगा ठीक है? वो कितने के बराबर करेगा? कितना विक्रे मूल ले हो इतने बेचेगा तो विक्रे मूल ले विक्रे मूले कितना बै अंकित मूले तो था 3,150 लेकिन बट्टा जो है जो छूट है उसे माइनस कर दो तो उतना कम कर दोगे भई तो छूट कितने की मिल गई जितने का बट्टा होगा 315 रुपए की ठेक है तो 315 इसमें से घटा लो और यहां बचा दो, तो मतलब की 2835 रूपए का भुकतान उसे करना पड़ेगा क्योंकि जितना विक्राय मूल लोगा, उतने का भुकतान करेगा, तो आप अगली राइन लिखोगे 2835 रूपए का भुकतान गरहक को करना पड़ेगा ठीक है, तो उम्मीद है आपको ये सवाल समझ में आ गया होगा, तो इस वीडियो में इतना ही बाकी क्वेस्टन देखेंगे अगली वीडियो में थैंक्पर वाचिए